सो गाइस स्टार्ट करते हैं पेपर वन की पहली news से, ध्यान दीजिएगा। यहां पर बात करेंगे अपन सारी चू नदी के बारे में। तो क्वेश्चन आ सकता है कि सारी चू नदी कहां पर है, तो आपको अरुणाचल प्रदेश थोड़ा सा ध्यान में रखना है। सारी चू नदी अरुणाचल प्रदेश में हमें देखने को मिलती है। तो देखिए गाइस, जैसा कि मैं आप लोग को बताता हूं कि चाइना की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है, ये ऑलरेडी हमारे नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र पर नजर रखता था, बोलता था कि नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र जो है वो इंडिया का है। वैसे ही इसने साउथ चाइना सी के साथ भी किया हुआ है, साउथ चाइना सी के ऊपर कब्जा किया हुआ है। तो अभी इस चाइना की हरकत हमें क्या देखने को मिली है, इसने अरुणाचल प्रदेश में लगभग 101 घरों का एक गांव इसने बना दिया है। 101 घर इसने बना दिए, एक गांव इसने बना दिया है चाइना ने, यानी कि हमारी कंट्री की टेरिटरी में अरुणाचल प्रदेश के अंदर इसने एक गांव बना दिया। अपर सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट जो अरुणाचल प्रदेश की है, वहीं पर ही इसने 101 घरों का गांव बना दिया। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली। अभी कुछ समय पहले लद्दाख में इसके साथ हमारे इश्यूज हुए थे और अब ये इस प्रकार की हरकत पर उतर आया है। तो इसको लेकर आपको एक जनरल जानकारी होनी चाहिए, स्पेशली सारू चू नदी की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए कि ये अरुणाचल प्रदेश में है और आपको इस इंफॉर्मेशन के बारे में आइडिया होना चाहिए। हमने सैटेलाइट इमेजेस से जब देखा तब पता लगा कि चाइना के द्वारा एक नया कंस्ट्रक्शन कर दिया गया अरुणाचल प्रदेश में, तब जाकर ये टॉपिक news में उछला, राइट। और ये गांव जो है मैकमोहन लाइन के साउथ में हम लोग को देखने को मिलती है। मैकमोहन लाइन जो है इंडिया और चाइना को अलग करती है, हमारा जो तिब्बत है और इंडिया का जो नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र है उसको अलग करती है। और ये मैकमोहन लाइन डिस्प्यूटेड है चाइना के द्वारा, क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र को चाइना क्लेम करता है कि इंडिया का है ये नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र हमारा। तो ऐसी तो इसकी हरकतें हैं। बस बेसिक इंफॉर्मेशन आपको इस टॉपिक से रिलेटेड पता होनी चाहिए, स्पेशली ये सारूचू नदी की लोकेशन और ये इशू के बारे में, मुद्दे के बारे में, राइट। आगे चल के इस पर कोई अपडेट आती है तो मैं आपको बताऊंगा। गाइस अब यहां पर आपको एक फैक्ट याद रखना है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की बर्थ एनिवर्सरी के अवसर पर अब से पराक्रम दिवस मनाया जाएगा। 23 जनवरी को अब से देश में पराक्रम दिवस मनाया जाएगा, याद रखिएगा, राइट। ये चीज डिसाइड हुई है। इनकी 125th birth anniversary year के अवसर पर पराक्रम दिवस मनाने का डिसीजन लिया गया है। 23 जनवरी 2021 से नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर पराक्रम दिवस मनाया जाएगा, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक हाई लेवल कमेटी का इस पर्पस के लिए गठन हुआ है, जिसको हेड कर रहे हैं हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर। ये कमेटी जो है कमेमोरेशन, स्मरणोत्सव जो है उसको सुपरवाइज करना, उसकी निगरानी रखना, उसको गाइड करना, मार्गदर्शन करना, प्रोग्राम्स कौन से कौन से कंडक्ट किए जा रहे हैं इस पराक्रम दिवस में, तो उसको डिसाइड करना, तो ये सब चीजें इस हाई लेवल कमेटी के द्वारा कंडक्ट की जाएगी।
और इस पर्टिकुलर चीज का ऑब्जेक्टिव क्या है, पराक्रम दिवस हम लोग क्यों मना रहे हैं? क्योंकि हमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने जो हमारे नेशन के लिए जो दिया है, राइट, तो उस चीज को हमें याद करना है और साथ ही साथ युवाओं को इंस्पायर करना है कि जिस प्रकार से नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने इस देश की आजादी के लिए युवाओं को इंस्पायर किया था, तो वैसे ही युवाओं को इंस्पायर करना है और नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के डायरेक्शंस पर युवाओं को मोटिवेट करना है कि उसी डायरेक्शन पर युवा चलें, राइट। जब कंट्री विपरीत परिस्थितियों का सामना करती है, राइट, तो उस समय क्योंकि कॉलोनियल प्रेशर हम लोग को देखने को मिला था, ब्रिटिश कंट्रोल हम लोग को हमारी कंट्री में देखने को मिला था, काफी अत्याचार हुआ करता था, तो उसी दौरान जो है उन्होंने देश की आजादी के लिए कदम उठाए। तो वैसे ही लोग मतलब युवाओं को बताना है और उनको मोटिवेट और इंस्पायर करना है। तो इस ऑब्जेक्टिव से ये पराक्रम दिवस जो है वो मनाने की बात की गई है। तो ये वाली चीज बस अभी के लिए आपको पता होनी चाहिए। इनकी बर्थ एनिवर्सरी के अवसर पर इनके बारे में और फैक्ट्स अपन जानेंगे, राइट। और इसे इनके बारे में तो हालांकि पहले भी कई बार अपन डिस्कस कर चुके हैं, राइट, बट फिर भी इनकी बर्थ एनिवर्सरी के अवसर पर फिर से अपन इनके और फैक्ट्स देखने वाले हैं, अ, मतलब 23, 24, 25 तारीख के आसपास, ठीक है। अब पेपर वन से रिलेटेड गाइस सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। अब अपन पेपर टू के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। So guys honourable supreme court के डायरेक्शंस को देखेंगे, जो कि प्रमोशंस में जो कोटास हम लोग को देखने को मिलता है उससे रिलेटेड ये डायरेक्शन हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने आ रहा है। तो प्रमोशन में जो कोटा का मतलब क्या है, जब प्रमोशन होता है, जॉब्स में प्रमोशन होता है ना, तो उसमें भी रिजर्वेशन देने का क्लॉज है एस सी एस टी कम्युनिटीज को, राइट। तो उस पर यहां पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन सामने आया है। तो डायरेक्शन को थोड़ी देर से देखते हैं, पहले एक केस को देखेंगे, एम नागराज केस को। इस केस को पहले देखते हैं। तो गाइस समय था 17 जून 1995 का, हमारी पार्लियामेंट ने अडॉप्ट किया था सेवेंटी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट को, और इस अमेंडमेंट एक्ट के तहत, अ, क्लॉज फोर ए जो है वो शामिल किया था, इंसर्ट किया था आर्टिकल 16 में, जिसके तहत शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स कम्युनिटीज के जो मेंबर्स हैं उनको जॉब्स में प्रमोशन प्रोवाइड की जाए, यानी कि जॉब्स के प्रमोशन में उनको रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाए। तो ये क्लॉज जो है वो इंसर्ट किया गया था इस प्रकार का, राइट। और सेवेंटी सेवेंथ और एटी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट को चैलेंज किया गया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में नागराज केस के अंदर। तो यहां पर प्रीलिम्स के लिए पॉइंट टू बी नोटेड कि जॉब्स में जो प्रमोशन में जो रिजर्वेशन होता है, अब देखो जॉब्स में रिजर्वेशन की बात नहीं है, जॉब्स में जो प्रमोशन होता है उसमें जो रिजर्वेशन होता है उस चीज को चैलेंज किया गया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, और एम, एम नागराज केस इसी चैलेंज से एसोसिएटेड है। तो याद रखना, अगर क्वेश्चन बाई चांस आ जाए एम नागराज केस किससे एसोसिएटेड है, तो जॉब्स में जो प्रमोशन पर जो रिजर्वेशन होता है उससे एसोसिएटेड है। क्लियर है यहां तक बातें, आगे बढ़े। अब देखो यहां पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सही ठहराया आर्टिकल 16(4A को और कहा कि ये इनेबलिंग प्रोविजन है, समर्थ, समर्थककारी प्रावधान है, राइट। इसमें यह कहा कि स्टेट जो है वो बाउंड नहीं है कि वो एससी एसटी को जॉब्स पर प्रमोशन दे, बट इसका मतलब क्या हुआ पहले ये समझो कि स्टेट्स बाउंड नहीं है का मतलब कि स्टेट्स चाहे तो स्टेट्स रिजर्वेशन को हटा सकती है, प्रमोशन यानी कि जॉब्स पर जो रिजर्वेशन, अ, प्रमो-, जॉब्स पे प्रमोशन पर जो रिजर्वेशन का क्लॉज है उसको स्टेट्स हटा सकती हैं, बट हटाने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उनको तीन चीजों को ध्यान में रखना है। कौन सी कौन सी तीन चीजें, एक एक करके देखते हैं। पहली बात तो उस क्लास यानी कि एससी या एसटी उस क्लास कितनी बैकवर्ड है, यानी कि वो अभी अपलिफ्ट हुई है कि नहीं हुई है, तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। वो इकोनॉमिकली स्टेबल हुई है कि नहीं हुई या आज भी स्ट्रगल कर रही है, तो उस चीज को पहले अच्छे से देखना जरूरी है। उसके लिए क्वांटिफाइबल डेटा होना भी जरूरी है। तो पहले कहा गया क्वांटिफाइबल डेटा लो, कम्युनिटीज के बारे में जानकारी लो और उसके बाद फिर ये चेक करो कि वो कम्युनिटी आज भी कितनी बैकवर्ड है कि नहीं है। अगर रिजर्वेशन हटाना है तो किस चीज में हटाना है, प्रॉपर जॉब में रिजर्वेशन हटाने की बात नहीं की जा रही है, जॉब में प्रमोशन पर रिजर्वेशन हटाने की बात की जा रही है। इस चीज की क्लियरिटी अच्छे से रखना, ठीक है। इसके अलावा इनएडिक्वेसी उनके रिप्रेजेंटेशन पर है कि नहीं है, यानी कि एक जॉब है, ठीक है, एक जॉब है, उस जॉब के अंदर सभी कैटेगरीज के लोग हैं कि नहीं है, प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन सभी कैटेगरीज के लोगों का है कि नहीं है, सभी कम्युनिटीज का है कि नहीं है, इस चीज को आप चेक करो। वहां पर जनरल और ओबीसी, एससी, एसटी सभी हैं कि नहीं है मौजूद, तो इसको देखना जरूरी है, राइट, कि प्रॉपर, क्योंकि proper representation is important, right, और पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के अंदर। इसके अलावा आर्टिकल 335, अब पहले मैं आपको आर्टिकल 335 बताता हूं, आर्टिकल 335 होता क्या है, उसके बाद आपको ये तीसरा क्लॉज समझ में आएगा। तो आर्टिकल 335 के तहत ये रिकॉग्नाइज करना जरूरी है कि स्पेशल मेजर्स लिया जाए जिसके चलते एससी और एसटी कम्युनिटीज जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड पर आ सकें। मतलब कि इतने सालों से जो एससी और एसटी कम्युनिटी के ऊपर अत्याचार हुआ था जिसके कारण से उनको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पाई इनकम की, राइट, अपलिफ्ट होने की, आगे बढ़ने की, तो ये चीज इंश्योर करना जरूरी है अलग-अलग मेजर्स लेकर कि उनको अपॉर्चुनिटीज मिल सके। तो आर्टिकल 335 जो है, जो कहता है, तो उसको भी, अ, जो है वो ध्यान में रखते हुए, अ, अगर आप देख रहे हो कि उस क्लास के अंदर जो है वो इक्वल अपॉर्चुनिटी मिली है और सही तरीके से एससी और एसटी कम्युनिटीज का हम लोग को देखने को मिल रहा है कि, अ, प्रॉपर उनका, अ, जो है वो सर्विस के अंदर रोल हम लोग को नजर आ रहा है, अच्छी पोस्ट पर वो है, अपॉर्चुनिटीज ऑलरेडी मिल गई है उनको, तो ये सब चीजें अगर नोटिस कर ली गई हैं तो फिर आप जो है ये इसको हटा सकते हो, ठीक है। यानी कि जॉब्स में प्रमोशन पर रिजर्वेशन को हटा सकते हो। तो ये कहा गया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसके अंदर, एम नागराज केस के अंदर, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को ध्यान में रखनी है। तो देखो मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूं, स्टेट्स बाउंड नहीं है, ठीक है, मतलब स्टेट्स चाहें तो जॉब्स में जो प्रमोशन होता है उस पर रिजर्वेशन हटा सकती है, बट ऐसा करने के लिए उनको इन तीन चीजों की आवश्यकता है। मतलब इसका मतलब क्या है, वो कंप्लीटली अपनी मनमर्जी के अकॉर्डिंग नहीं कर सकती है राज्य, उनको अगर करना है तो पहले आपको ये तीन चीज जो है वो फॉलो अप करनी पड़ेगी, उसके बाद कर सकते हो। तो ये चीज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने मेंशन करी। क्लियर है यहां तक आपको पूरी बात है? और इसकी आवश्यकता क्या है, तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि काफी समय तक सदियों से डिस्क्रिमिनेशन जो है वो सहा, सहा था एससी और एसटी कम्युनिटीज में, उनको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती थी, राइट, अपॉर्चुनिटीज वगैरह नहीं मिल पाती थी, बैरियर्स हम लोग को उन, उनके सामने देखने को मिलता था, काफी काफी प्रकार का बैरियर्स, राइट। आप जानते ही हैं कि caste oriented society structure, feudal structure उस समय इस प्रकार का था कि उनको अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती थी, पढ़ने की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी, जॉब्स की अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी, तो उसके कारण से वो बैकवर्ड हो गए, राइट। वो पिछड़ा वर्ग हम लोग को देखने को मिल रहा था, उनको अपॉर्चुनिटी देना बहुत ज्यादा जरूरी है, राइट। और प्रोविजन के अंदर रियलिस्टिक रिकॉग्नाइजेशन रखा गया है, जिसके चलते स्पेशल मेजर्स लिया जाना चाहिए, और जब तक स्पेशल मेजर्स नहीं लिया जा रहा तब तक जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो ये क्लेम है अपॉइंटमेंट पर, यानी कि रिजर्वेशन पर और जॉब्स के प्रमोशन के रिजर्वेशन पर, तो वो बरकरार रहेगा और उसके खिलाफ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट नहीं सुनेगी अनटिल एंड अनलेस पूरी तरह से चीजें ठीक नहीं हो जाती, लेवल प्लेइंग फील्ड पर सभी नहीं आ जाते। तो ये चीज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहकर इस चीज को कंक्लूड किया है, राइट। अब, अब ये टॉपिक जो था वो news में इसलिए था क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हमारे अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल को कहा है कि एम नागराज केस से रिलेटेड जितने भी आ, मामले, जितने भी मुद्दे रेज किए गए हैं स्टेट्स के द्वारा, राज्यों के द्वारा, तो उसको कंपाइल किया जाए, उसकी लिस्टिंग करके सामने प्रस्तुत किया जाए, रखा जाए। तो अब देखते हैं कि इस पर जो है वो आगे और हम लोग को आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन दिया तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ चीजें मतलब जॉब्स के प्रमोशन पर रिजर्वेशन से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिलेगी, राइट। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ अपन आगे बढ़ते हैं। अब गाइस इस टॉपिक को अपन देखते हैं। एक टास्क फोर्स ने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी है। मैरिज एज को लेकर ये टास्क फोर्स हमें देखने को मिली थी, मैरिज एज को लेकर कि महिलाओं की जो उम्र है वो मिनिमम एज क्या होनी चाहिए मैरिज की। अच्छा, अभी एट प्रेजेंट क्या है महिलाओं की और पुरुषों की, मेल और फीमेल की <clears throat> अभी मिनिमम एज क्या है मैरिज करने की, जरा नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए, थोड़ी देर से मैं इसका आपको आंसर देता हूं, राइट। तो यहां पर कहा जा रहा है, प्रपोजल रखा गया है टास्क फोर्स के द्वारा कि मिनिमम एज जो है वो मैरिज की महिलाओं की 18 साल, आप सभी जानते हैं 18 साल है मिनिमम एज महिलाओं की मैरिज की, और 21 साल मेल की हम लोग को देखने को मिलती है, तो 18 से इनको 21 साल जो है वो कर दिया जाए मिनिमम एज मैरिज को, राइट, 18 टू 21 कर दिया जाए। तो ये प्रपोजल रखा है इस पर्टिकुलर टास्क फोर्स ने। तो इसी के बारे में अपन थोड़ी सी बात करते हैं और इस चीज को लेकर भी आलोचनाएं उठी हैं, तो इसको भी अपन देखेंगे कि महिलाओं की जो मिनिमम एज जो है मैरिज करने की, उसको जो बढ़ाने की बात की जा रही है उसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है, उसकी आलोचनाएं भी हमें देखने को मिल रही है। तो एक टास्क फोर्स जो है वो सेटअप किया गया था कि जो मिनिमम एज जो होनी चाहिए महिलाओं की मैरिज करने के लिए, तो उस पर ये टास्क फोर्स देखने को मिल रहा था, जिसने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी है हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में, पीएमओ में और ministry of women and child development में। और इस टास्क फोर्स को हेड किया गया था जया जेटली के द्वारा। तो याद रखिएगा जया जेटली टास्क फोर्स किससे एसोसिएटेड है, महिलाओं की मिनिमम एज ऑफ मैरिज के ऊपर बेस्ड ये जो टास्क फोर्स जो है वो हम लोग को देखने को मिलती है। बट हाँ, इस टास्क फोर्स के सिर्फ यही काम नहीं है, और भी इसके काम है, मैं भी आपको बताता हूँ। तो ये टास्क फोर्स जो है वो कब सेटअप की गई थी, तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने पिछले साल अपनी बजट की स्पीच में प्रपोजल रखा था कि एक पैनल क्रिएट किया जाए, जिस पैनल के तहत जब गर्ल जो है मदरहुड में एंटर करती है तो उस समय मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट्स को रिड्यूस करना है और उनकी न्यूट्रिशन लेवल्स को इंप्रूव करना है। इस चीज का कोरिलेशन देखा जाए कि मैरिज और मदरहुड के बीच में जो कोरिलेशन है वो क्या हम लोग को देखने को मिलता है, इस पर स्टडी की जाए, इस पर जांच की जाए। इस टास्क फोर्स का ये काम था। अरे मतलब का, इसका मतलब क्या, मुझे पता है कि आप अभी समझे नहीं होगे ढंग से, बिल्कुल क्लियर करता हूं। उसका मतलब यह है कि जब किसी की शादी होती है, किसी महिला की जब शादी होती है, अगर अर्ली एज में, यंग एज में अगर महिला की शादी हो जाती है और शादी के बाद फिर आप जानते हैं इसकी बेबीज वगैरह होते हैं, तो मदरहुड हम लोग को शादी के बाद देखने को मिलता है। तो यंग एज में, अर्ली एज में अगर किसी महिला की शादी हो रही है और फिर अगर वो किसी बेबी को बर्थ देनी है, तो ऑलरेडी यंग एज में जब वो शादी कर रही है तो उनकी खुद की जो ग्रोथ है, बॉडी डेवलपमेंट जो है वो खुद का अच्छे से नहीं हुआ है यंग एज में, राइट, वो खुद जो है वो ग्रोइंग एज पर है और उसी दौरान अगर वो किसी बेबी को बर्थ देती हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि उनकी खुद की हेल्थ पर तो इंपैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा, बट साथ ही साथ बेबी जो है, इन्फेंट जो है, चाइल्ड जो है, उसकी हेल्थ पर भी इंपैक्ट पड़ेगा। और इसीलिए यही सब वजह है कि हमारी कंट्री के अंदर महिलाओं के जो न्यूट्रिशन स्टेटस है, ऑलरेडी हमने काफी सारी न्यूट्रिशन से रिलेटेड रिपोर्ट्स देखी थी, तो उसमें यही देखा था कि महिलाओं में एनीमिया की प्रॉब्लम्स हम लोग को देखने को मिल रही है, कुपोषण की, न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम हमें देखने को मिल रही है, राइट। और इन्फेंट जो है, बच्चे जो है छोटे, उनमें भी ये वाली प्रॉब्लम जो है वो नजर आती है कुपोषण की। ये क्यों होता है? क्योंकि अगर कोई मदर ऑलरेडी जो है वो ग्रोइंग एज पर है, उनकी बॉडी प्रॉपरली डेवलप नहीं हुई अभी भी, अंडर न्यूट्रिशन ऑलरेडी है वो, तो, तो वो अगर किसी बेबी को बर्थ देंगी तो ऑटोमेटिकली उनकी हेल्थ पर इंपैक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा। और उस, उस दौरान हमें मैटरनल मॉर्टेलिटी भी देखने को मिलती है। मैटरनल मॉर्टेलिटी का मतलब जब किसी कोई महिला बेबी को बर्थ देते समय उसकी अगर डेथ हो जाए तो that is called maternal mortality. तो कितना डेंजरस है ये।
मतलब लाइफ के ऊपर खतरा है ये। तो ऐसी चीजों को स्टडी करने के लिए और कोरिलेशन देखने के लिए कि मैरिज का और मदरहुड का क्या कोरिलेशन है महिलाओं की हेल्थ के साथ और बच्चे की हेल्थ के साथ, तो उसको देखने के लिए टास्क फोर्स बनाया गया था। तो ये टास्क फोर्स सिंपली महिलाओं की एज को बढ़ाने के लिए नहीं था कि मैरिज की एज बढ़ाई जाए, इस पर ये टास्क फोर्स का मेन काम था इस पर एनालिसिस करना, इस पर स्टडी करना। तो ये चीज आपको मेनली पता होनी चाहिए। civil services की तैयारी कर रहे हो तो इसके बारे में बेसिक आइडिया होना चाहिए, कोई टास्क फोर्स बनी है तो उसके पीछे मेन उद्देश्य, एक्सट्रीम उद्देश्य जो है वो क्या है। क्योंकि बेसिक चीज तो पता ही है, बट कुछ कुछ ऐसे टास्क फोर्स होते हैं जिसके बारे में आपको थोड़ी सी डिटेलिंग की जरूरत होती है, जैसे कि ये वाला टास्क फोर्स। क्लियर है यहाँ तक पूरी बात? आगे बढ़े। अब देखो, इस पर्टिकुलर इसकी रिपोर्ट में इसने मेंशन किया, प्रपोजल रखा कि महिलाओं की जो एज है वो 18 साल मिनिमम एज शादी करने की, उसको 18 साल से बढ़ाकर 21 साल कर दिया जाए। इस पर आलोचना हो रही है और आलोचनाएं वुमेन राइट्स एक्टिविस्ट खुद कर रही हैं। आलोचनाएं महिला अधिकार कार्यकर्ता जो है वो खुद कर रहे हैं इस, इसकी आलोचनाएं क्यों कर रहे हैं तो इस पर मैं आपको बताता हूं। देखो, पहली बात तो ये कहा गया था कि हमें जेंडर न्यूट्रल जो है वो कानूनों को बनाना है, तो इस पर भी जो है वो बात हुई कि 18 साल से 21 साल कर दिया जाएगा। तो 21 साल आज की रेट में हमें देखने को मिलता है कि मेल जो है उनकी मिनिमम एज है मैरिज करने की, तो 21 साल फीमेल की भी हो जाएगी। तो क्या हो गया, जेंडर न्यूट्रल कानून बन गया कि दोनों की ही 21 साल हो गई, दोनों ही एक ही पाथ पे आ गए, 21 साल हो गया। बट क्या हो रहा है, अपोज किस चीज पर किया जा रहा है, स्पेशली जो महिलाएं हैं, जैसे कि कुछ यंग अडल्ट्स वगैरह जो होते हैं वो बिना अपने पेरेंट्स की मर्जी के शादी करना चाहते हैं, राइट, भागकर शादी कर, करते हैं, आपको पता होगा, आपने सुना होगा इसके बारे में। तो इसमें क्या होगा, उनके लिए मुसीबत हो जाएगी। उनके लिए कैसी मुसीबत हो जाएगी कि अगर वो शादी कर लेते हैं तो फिर कानून के तहत जो है उनके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी, क्योंकि उन्होंने अंडर एज शादी कर ली, राइट, शादी की उम्र से पहले जो है वो शादी कर ली। तो ये एक ऐसा मामला जो है वो सामने आएगा और ऑलरेडी ऐसे मामले हम लोग कुछ देखने को मिलते हैं। स्पेशल मैरिज एक्ट जिसके बारे में अपन ने पढ़ा था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो इसके इससे रिलेटेड, तो इन सब चीजों को रोकने के लिए, कम करने के लिए जो है ऑब्वियस ही बात है कि अगर एज बढ़ा दी जाएगी तो फिर मामले बढ़ेंगे, तो इसलिए एज ना बढ़ाई जाए महिलाओं को, महिलाओं की शादी करने की। तो इस पर जो है वो अपोज किया गया है इस चीज पर स्पेशली कि भाग कर जो बच्चे जो शादी करते हैं तो इसमें वो ऑलरेडी जो है वो फिर फंस जाएंगे, क्योंकि वो शादी तो कर लेंगे अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, बट कानून के तहत जो है उनके खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। तो ये चीज है मेनली, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक बात। आगे की बात करें, आज की रेट में हम लोग को कानून किस प्रकार के देखने को मिलते हैं तो आप लोग जानते ही हैं उसके बारे में कि 21 साल मैन की उम्र है शादी करने की और 18 साल महिलाओं की मिनिमम एज है शादी करने की। बट हाँ, मिनिमम एज ऑफ मैरिज अलग है मिनिमम एज ऑफ मेजोरिटी से, क्योंकि minimum age of majority according to Indian majority act 1875 ये क्या है, 18 साल। जब एडल्ट हम लोग होते हैं तो 18 साल की उम्र बताई जाती है मेजोरिटी की, उससे पहले जो है वो माइनर बोलते हैं ना, माइनर चाइल्ड, तो माइनर क्या 18 से नीचे, मेजर क्या 18 से ऊपर। और ये कौन सा कानून बोलता है इसके बारे में, इंडियन मेजोरिटी एक्ट 1875 ये कहता है। तो ये भी चीज आपको ध्यान में रखनी है। थोड़ी सी पर्सनल लॉज के बारे में बात करें तो हिंदू की बात करें हम, हिंदू के लिए सेक्शन फाइव क्लॉज थ्री जो है हिंदू मैरिज एक्ट 1955 का इसने सेट किया है, 18 साल और 21 साल मिनिमम एज मैरिज करने की। और इन्होंने चाइल्ड मैरिजेस को भी अलाउ किया हुआ है, क्योंकि हिंदू मैरिज एक्ट के तहत चाइल्ड मैरिजेस जो है वो इलीगल नहीं है, मतलब कि वो लीगल है, राइट। तो ये वाला पॉइंट भी थोड़ा सा ध्यान में रखना कि पर्सनल लॉ जो है हिंदू मैरिज एक्ट, तो उसके तहत चाइल्ड मैरिज के अलाउ की गई है, तो हाँ की गई है इस पर्टिकुलर कानून के तहत। बट हाँ ऑब्वियस ही बात है कि हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन को हम लोग फॉलो करते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली मतलब लॉ सबसे ऊपर है, राइट, हमारे यहाँ। तो ये सब चीजें जो है वो इसलिए चाइल्ड मैरिजेस जो है वो अलाउ नहीं की जाती। बट पर्सनल लॉज के अकॉर्डिंग हिंदूज के अंदर चाइल्ड मैरिजेस जो है वो इलीगल नहीं है। बट हाँ इसमें यह भी चीज मेंशन है कि अगर माइनर मतलब 18 साल से कम की उम्र की जो महिलाएं हैं, अगर वो नहीं चाह रही हैं शादी करना, वो अगर रिक्वेस्ट करती हैं तो शादी को वॉइड, नल एंड वॉइड जो है, शून्य जो है वो घोषित किया जा सकता है। तो ये वाली चीज भी है, तो ये वाला पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। बाई चांस अगर आ जाए कि हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग या हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के अकॉर्डिंग चाइल्ड मैरिज का क्या कर सकते हैं, तो हाँ कर सकते हैं, ठीक है, इस पर्सनल लॉज के according, right. But according to मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ फिर नहीं, अलाउड नहीं है, चाइल्ड मैरिज जो, जो है वो इलीगल है। आगे की बात करें, इस्लाम के अंदर जो माइनर की मैरिज जो है वो तब की जा सकती है जब वो पुबर्टी जो है वो अटेन कर ले, ठीक है, पुबर्टी समझते होगे आप लोग, वो अटेन कर ले तब महिलाओं की मैरिज जो है वो की जा सकती है, राइट। और इसको वैलिड माना गया है पर्सनल लॉ के तहत। और स्पेशल मैरिज एक्ट 1955 और prohibition of child marriage act 2006 के तहत 18 और 21 साल ही मैरिज की उम्र जो है वो रखी गई है महिलाओं के लिए और मेन के लिए, ठीक है। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। अब दोबारा से इस प्रकार के लॉ को क्यों देखा जा रहा है, तो जेंडर न्यूट्रलिटी, जैसे मैंने भी आपको बताया कि जेंडर न्यूट्रलिटी हम लोग को कानून में लेकर आना है, और जो रिस्क है अर्ली प्रेगनेंसी का महिलाओं में उसको हम लोग को रिड्यूस करना है। और हालांकि ये जो अभी चेंजेस हुए हैं इसमें काफी सारे फेवर्स भी हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, काफी सारे आर्ग्यूमेंट जो है वो उसके फेवर में भी आए हैं, राइट, कि मिनिमम एज जो है मैरिज की महिलाओं की बढ़ा दी जाए, जिससे कि महिलाओं को अल्टीमेटली फायदा मिले, उनकी हेल्थ जो है वो इंप्रूव हो, अर्ली एज में मदरहुड में वो ना जाए, मदरहुड ना अटेन करें, राइट। तो ये सब चीजें हैं। और अर्ली प्रेगनेंसी, चाइल्ड मॉर्टेलिटी और मैटरनल मॉर्टेलिटी से भी रिलेटेड हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। और अर्ली प्रेगनेंसी के कारण चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट्स भी बढ़ रहे हैं, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट्स भी बढ़ रहे हैं, और मदर और चाइल्ड दोनों के ही हेल्थ पर इफेक्ट पड़ता है, जो मैंने भी आपको स्टार्टिंग में बताया था। और लॉ के अंदर मिनिमम एज जो है वो मैंडेट करने के बावजूद भी आज भी सेक्सुअल इंटरकोर्स माइनर के साथ हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। और आप जानते ही हैं गाइस कि इस प्रकार की चीजें होती है ना, चाइल्ड मैरिजेस आज भी हैं, माइनर के अगेंस्ट जो सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन जो हो रहा है वो आज भी हम लोग को देखने को मिल रहा है, कानून होने के बावजूद भी। तो कानून को थोड़ा सिर्फ बनाना नहीं है, उसको प्रॉपर तरीके से सख्ती भी करनी है उस पर, राइट। तो इस पर भी मेनली फोकस करते हुए आगे बढ़ना है। अच्छा, इसमें एक और चीज आप लोग ध्यान में रखना, specially mains point of view से, कि इस स्टडी के थ्रू ये भी बताया गया, एक डेटा जो है वो दिया गया कि 10 से लेकर 19 साल की उम्र अगर मदर की है, यानी कि 10 से लेकर 19 साल की एक महिला ने एक बेबी को बर्थ दिया, तो उनका जो बेबी हो गया या उनकी जो बेबी होंगी, तो वो जो है उनकी हाइट छोटी होगी कंपैरेटिवली ऐसे बच्चों के कंपैरिजन में जिन बच्चों ने बर्थ लिया है 20 से लेकर 24 साल की मदर से, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो स्टंट के केसेस जो है वो ज्यादा होते हैं अगर अर्ली एज में मदर जो है वो किसी बेबी को बर्थ दें, और बेबी में स्टंट स्टंटिंग की या स्टंट की जो प्रॉब्लम जो है वो हम लोग को देखने को मिलती है। स्टंट का मतलब क्या होता है, बच्चे की जो एज है उसके कंपैरिजन में उसकी हाइट कम रहती है, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक गाइस, और पेपर टू से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक थे। अब अपन पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। रक्षिता की यहां पर बात हो रही है, देखो कितनी बेहतरीन चीज यहां पर हम लोग को देखने को मिल रही है। ये बेसिकली बाइक एम्बुलेंस है, राइट। तो आप देख सकते हैं ये बाइक एम्बुलेंस हम लोग को देखने को मिल रही है। अगर कोई भी जख्मी हो जाते हैं हमारे जवान, तो बाइक में उनको बिठाकर नियरेस्ट हेल्थ केयर सेंटर जो है, हॉस्पिटल वगैरह जो है वो जल्दी से जल्दी ले जाया जा सकता है। तो देखिए ये बाइक एम्बुलेंस रक्षिता है। रक्षिता अगर आ जाए क्या है, तो बाइक एम्बुलेंस है, आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ये bike based casualty transport emergency vehicle हम लोग को देखने को मिल रही है, यानी कि बाइक एम्बुलेंस है ये। और institute of nuclear medicine and allied science कहां पर है, दिल्ली में है, और ये यहां पर डीआरडीओ की लैब है दिल्ली के अंदर, ठीक है, आईएनएमएएस में। और इसी लैब ने रक्षिता को हैंडओवर किया है सीआरपीएफ को, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स को। तो इसलिए ये टॉपिक हम लोग को news पे देखने को मिला था। तो आने वाले समय में हमारी जो इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेज हैं और इमरजेंसी हेल्थ केयर प्रोवाइडर जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, वो इस बाइक एम्बुलेंस का उपयोग करेंगे कि जल्दी जल्दी जख्मी जो लोग हैं और इमरजेंसी जो सिचुएशन आती है तो उनको लेकर तुरंत जो है वो हॉस्पिटल पहुंचाने में ये बाइक एम्बुलेंस मदद करेगी। तो काफी शानदार चीज है, तो इसके बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए। डेजर्ट नाइट 21 की बात हो रही है, बायलेटरल एयर एक्सरसाइज ये हम लोग को देखने को मिलती है, किसके बीच में होती है, इंडिया और फ्रांस के बीच में। इंडियन एयरफोर्स और French air and space force के बीच में ये एक्सरसाइज होती है। याद रखिएगा डेजर्ट नाइट 21, इसका लेटेस्ट एडिशन जो है वो जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन में हम लोग को देखने को मिलने वाला है। तो दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। थोड़ी सी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के बारे में बात करते हैं गाइस। हमारे इंडिया के सबसे महंगे मशरूम को जीआई टैग मिला है, तो इस पर अपन थोड़ी सी बात करेंगे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग के बारे में। कई बार इस टॉपिक को मैं आपको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग से रिलेटेड पढ़ा चुका हूं, राइट। तो इसके बारे में भी फिर से बताऊंगा, एक बार रिवीजन हो जाएगा आप लोगों का। तो सबसे कॉस्टलीएस्ट जो मशरूम है मतलब पूरे दुनिया भर में, और उनमें से एक जो इंडिया के अंदर जम्मू एंड कश्मीर के डोडा डिस्ट्रिक्ट में उगता है। तो डोडा डिस्ट्रिक्ट भी थोड़ा सा ध्यान में रखना जम्मू एंड कश्मीर के, क्योंकि मैं अक्सर हमेशा जो भी स्टूडेंट UPSC की तैयारी करते हैं स्पेशली उनको हमेशा बोलता हूं कि आपको डिस्ट्रिक्ट वगैरह याद नहीं रखना इतना ज्यादा डिटेल में, बट इस टॉपिक में थोड़ा सा ध्यान में रखना है, क्योंकि जीआई का टॉपिक है। जीआई के टॉपिक में परफेक्टली आपको पता होना चाहिए कि किस रीजन से, किस लोकेशन से ये प्रोडक्ट जो है वो आया है। तो वो क्यों पता होना चाहिए, वो आगे चल के आपको समझ में आएगा। अभी वैसे तो काफी सारे स्टूडेंट जो रेगुलर है उनको पता ही होगा।
अब देखो, तो यहां से पाया जाता है ये सबसे महंगा मशरूम, और इसको गुची मोरियल के नाम से जाना जाता है। इसका प्राइस कितना है पता है? बीस हजार से भी ज्यादा, एक किलो का बीस हजार से भी ज्यादा इसका प्राइस है, राइट। और ये फॉरेस्ट प्रोड्यूस हम लोग को देखने को मिलता है, जो कि कलेक्ट किया जाता है लोकल किसानों के द्वारा वहां के और ट्रैवल ग्रुप्स के द्वारा। कहा जाता है कि इस मशरूम में मेडिसिनल प्रॉपर्टीज और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज हमें देखने को मिलती है। टेम्परेट फॉरेस्ट में ये पाया जाता है, राइट। थोड़ी सी बात करते हैं, ये फैक्ट तो पता लग गया ना आपको प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, ये मशरूम के बारे में ध्यान में रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आ सकता है और चांसेस इसके काफी ज्यादा है, नब्बे परसेंट से ज्यादा चांसेस हैं डायरेक्टली प्रीलिम्स में आपसे पूछा जाएगा। अब जीआई टैग के बारे में मैं आपको बताता हूँ। जीआई टैग क्या होते हैं? प्राइमरली एक एग्रीकल्चरल, नेचुरल या मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स होते हैं, हैंडक्राफ्ट भी हो सकते हैं, हैंडीक्राफ्ट भी या इंडस्ट्रियल गुड्स भी हो सकते हैं। मतलब कोई भी एक ऐसा सामान, बट वो जो सामान है, प्रोडक्ट जो है, वो एक डेफिनेट ज्योग्राफिकल टेरिटरी का ही होना चाहिए, उसका ओरिजिन एक टेरिटरी का ही होना चाहिए। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर दार्जिलिंग की चाय, आप सभी जानते हैं कि दार्जिलिंग टी जो है वो कहाँ की है? दार्जिलिंग की है, राइट। अब कहीं पर भी पूरे भी पूरे दुनिया भर में ये जो दार्जिलिंग जो चाय जो बेची जाती है, राइट, सुपर मार्केट्स वगैरह में आप जाकर लेते होगे, तो दार्जिलिंग जो टी है पूरे दुनिया भर में कहीं पर भी चली जाए तो ये श्योरिटी होती है कि वो जो चाय पत्ती है वो दार्जिलिंग से ही आई है। मतलब कि क्या कि एक एरिया पर जो प्रोडक्ट ओरिजिनेट होता है, अब वो एरिया पर प्रोडक्ट ओरिजिनेट होने का मतलब उसमें कुछ यूनिकनेस होनी चाहिए, यानी कि वो दूसरे एरिया से काफी अलग होना चाहिए वो प्रोडक्ट, राइट, यूनिक प्रोडक्ट होना चाहिए। तो ऐसे प्रोडक्ट्स को सिक्योरिटी प्रोवाइड कराने के लिए, इवन जैसे कि जो प्रोड्यूसर वगैरह जो होते हैं इस प्रोडक्ट का जो प्रोडक्शन करते हैं, उनको भी सिक्योरिटी देने के लिए कि आपका जो प्रोडक्ट है वो डुप्लीकेट नहीं बिकेगा मार्केट में। वैसे तो होता है कई बार, इसलिए कहा जाता है कि ऑथराइज्ड स्टोर से ही जो है वो परचेज किया जाना चाहिए, बट फिर भी डुप्लीकेशन तो देखने को डेफिनेटली मिलता ही मिलता है। बट फिर भी हाँ, मैक्सिमम सिक्योरिटी तो मिलती है कि अगर मतलब कि कोई दूसरा व्यक्ति सेम नाम से ये प्रोडक्ट मार्केट में रिलीज नहीं कर सकता, यानी कि जिसने भी अगर अपने प्रोडक्ट को, अपने यूनिक प्रोडक्ट को जीआई टैग जो है वो दिलवा दिया है, तो इसका मतलब है कि उसके प्रोडक्ट को सिक्योरिटी मिल रही है और कस्टमर्स को भी सिक्योरिटी मिल रही है कि कस्टमर्स को ये सुनिश्चित हो रहा है कि वो जो प्रोडक्ट ले रहे हैं दार्जिलिंग टी के नाम से, वो एक ही प्रोडक्ट है जो कि वो कंज्यूम कर रहे हैं जो दार्जिलिंग से आया है, राइट। इसके अलावा जैसे कि काफी सारे अलग अलग प्रोडक्ट्स होते हैं ना जिनके अलग अलग नाम से या फिर सेम नाम से भी जो है वो कई बार बेच दिया जाता है, कई सारी चीजें हम लोग को देखने को मिलती है। तो इसलिए ये जीआई टैग का मतलब ये रजिस्ट्री इस प्रकार की होती है, रजिस्ट्रेशन इस प्रकार का देखने को मिलता है कि उसी क्षेत्र से जहां से ये प्रोडक्ट ओरिजिनेट हुआ है उसी क्षेत्र से ये आ रहा है, तो कस्टमर्स को सेटिस्फेक्शन मिलता है कि हाँ यार वो ओरिजिनल प्रोडक्ट ले रहा है। बट हाँ, ओरिजिनल प्रोडक्ट जब आप लेने की सोच रहे हो और आपको स्पेशली ओरिजिनल प्रोडक्ट ही चाहिए तो आप मतलब ऑथराइज स्टोर से ही लो तो ही अच्छा है, नहीं तो आजकल तो बहुत धांधलेबाजी आपको नजर आती है, आप पता ही है आप लोग को इसके बारे में, ठीक है। तो टिपिकली इसका नाम जो होता है वो अश्योर करता है उसकी क्वालिटी और डिस्टिंक्टनेस, यानी कि वो डिस्टिंक्ट है दूसरे प्रोडक्ट से, अलग है, उसके अंदर अलग प्रकार की क्वालिटी हम लोग को कंपैरेटिवली देखने को मिलती है, राइट। और प्लेस ऑफ इट्स ओरिजिन से ये एट्रीब्यूट करते हैं, यानी कि वहां से ये आया होता है, जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन किया। और इसमें सिक्योरिटी किस प्रकार की होती है, तो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्रोटेक्शन जो है वो ग्रांट की जाती है, जिससे कि कोई और दूसरा प्रोड्यूसर उस प्रोडक्ट का नाम जो है वो मिसयूज नहीं कर सकता। और गाइस ये वाला जो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टॉपिक है ना, ये आपके जीएस पेपर थ्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जनरल स्टडीज का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को लेकर उसमें बहुत सारे आते हैं, ट्रेडमार्क हो गया, कॉपीराइट हो गया, तो ये सब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का हिस्सा है। उनमें से एक जीआई टैग भी हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो मार्केट में ऐसे सिमिलर प्रोडक्ट्स जो है वो ना देखने को मिले, कोई इनका नाम जो है वो मिसयूज ना करे, तो इसको लेकर जीआई प्रोटेक्शन जो है वो ग्रांट की जाती है प्रोड्यूसर्स को, राइट, जो जो इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, जीआई प्रोडक्ट को रजिस्टर करवा लेते हैं, राइट। और कंफर्ट मिलता है कस्टमर्स को कि उनको प्रोडक्ट की ऑथेंटिसिटी मिल रही है, ओरिजिनल प्रोडक्ट उनको मिल रहा है, है कि नहीं। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। इसके अलावा कौन जो है वो रजिस्टर करवा सकते हैं ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को? कोई भी व्यक्ति, कोई भी person, association of person, producer, organisation या अथॉरिटी जो कि कानून के तहत जो है वो एस्टैब्लिश्ड है, रजिस्टर्ड है, तो वो जो है वो जीआई टैग हासिल कर सकते हैं, राइट। और उनका जो नाम होता है वो ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के रजिस्टर में एंटर कर दिया जाता है, जिसके चलते उनके प्रोडक्ट के ऊपर जीआई टैग जो है वो उनको मिल जाता है, जिससे कि उनके प्रोडक्ट का डुप्लीकेशन जो है वो रोक दिया जाता है। और कोई भी ऐसे प्रोडक्ट्स का डुप्लीकेशन करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है। और कितने लंबे समय तक ये रजिस्ट्रेशन वैलिड रहता है, तो 10 सालों के लिए रहता है, बट 10 सालों के बाद अगेन 10 साल के लिए इसको रिन्यू किया जा सकता है। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और इंडिया के अंदर ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्रेशन जो है वो एडमिनिस्टर किया जाता है geographical indications of goods registration and protection act 1999 के तहत, राइट। और ये 2003 में लागू हो गया था। और पहला प्रोडक्ट कौन सा था जीआई टैग का, तो दार्जिलिंग टी 2004 और 5 में जो है वो रजिस्टर हुई थी। तो याद रखिएगा दार्जिलिंग टी पहला जीआई टैग हम लोग को देखने को मिलता है, दार्जिलिंग टी। अच्छा, अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आप किस स्टेट से बिलोंग करते हैं और आपके स्टेट में कौन से कौन से जीआई प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं। और रिसेंटली आपके स्टेट में अगर कोई ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग का प्रोडक्ट अगर आया होगा तो फिर डेफिनेटली उसकी अच्छी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए। अब यही था पूरा ओवरऑल टॉपिक जीआई टैग के बारे में, इतनी बस बेसिक इंफॉर्मेशन आपको जीआई टैग से रिलेटेड पता होनी चाहिए। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है ये है एलएलपी का, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप का। तो देखो अपन ने प्राइवेट लिमिटेड कंपनी देखिए, पीवीटी लिखा रहता है कंपनीज के पीछे, राइट, नाम के पीछे, राइट। और इसके अलावा एलएलपी भी आपने शायद काफी सारी कंपनीज के नाम के पीछे देखा होगा, नाम के पीछे उसके लिखा रहता है एलएलपी। इसका मतलब क्या होता है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। अब देखो एक कंपनी होती है जिसमें पार्टनरशिप हम लोग को देखने को मिलता है, जैसे दो लोग हैं, दो लोग ने पार्टनरशिप करके एक कंपनी जो है वो जनरली स्टैब्लिश कर ली। तो हम लोग क्या देखते हैं कि अगर इसका एक पार्टनर डिफॉल्टर हो जाता है इस कंपनी का, तो दूसरे पार्टनर्स की लायबिलिटी होती है कि उस, जैसे कि कंपनी ने लोन लिया है, ठीक है, कंपनी इन दोनों ने मिलकर बनाई, बट किसी एक पार्टनर ने जो है वो कंपनी में घोटाला करके भाग गया, तो दूसरे पार्टनर को जो है वो उसकी भरपाई करनी होती है, क्योंकि दोनों की ही एक साथ लायबिलिटी होती है। जैसे एक कंपनी ने लोन लिया बैंक से, तो ऑब्वियस ही बात है कि अगर ये व्यक्ति जो है वो चला गया, लोन देने से इनकार कर दिया इसने, तो ये वाला व्यक्ति, इसका एक पार्टनर इसके खिलाफ तो कार्रवाई करेगा, बट बैंक जो है वो अल्टीमेटली कंपनी के खिलाफ कार्रवाई करेगी जिसमें ये दोनों ही लोग शामिल होंगे, राइट। अब ये इंडिविजुअली कोर्ट में इसके अगेंस्ट जो है वो कार्रवाई करे वो एक अलग सिनेरियो है, बट बैंक जो है वो दोनों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगी, राइट। दोनों के अगेंस्ट जो है वो कार्रवाई की जाएगी। और कोर्ट में ये व्यक्ति ये नहीं कह सकते कि यार यार वो भग गया मैं क्या करूं, राइट। वो तो इंडिविजुअल केस चलता रहेगा, बट अल्टीमेटली बैंक तो कंपनी के प्रॉफिट से, यानी कि इन दोनों के प्रॉफिट से ही पैसा वसूलेगी या दोनों की ही एसेट से पैसा वसूलेगी, राइट। तो वो जनरली हम लोग को पार्टनरशिप रूल्स में देखने को मिलता है। बट एक होती है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। अब देखो नाम से ही आपको समझ में आ गया लिमिटेड लायबिलिटी यानी कि, और जो मैंने आपको एग्जांपल इसलिए इस प्रकार का दिया कि आपको तुरंत क्लियर हो जाए कि हर एक जो पार्टनर है बैंक का उसकी इंडिविजुअल लायबिलिटी है, राइट, लिमिटेड लायबिलिटी है। इसमें उसका जितना जो कार्य होगा, जितना जो उसका रोल होगा उस कंपनी में, उतना ही सीमित रहेगा, उससे ज्यादा नहीं रहेगा, राइट। तो ये लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के अंदर ये चीज हमें देखने को मिलती है। तो सरकार अमेंड कर रही है लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप एक्ट को, अमेंड करने वाली, जिसके चलते ईज ऑफ बिजनेस जो है वो हो सके, यानी कि जल्दी जल्दी मतलब बिजनेसेस वगैरह में प्रॉब्लम ना हो और जल्दी जल्दी बिजनेस वगैरह स्टैब्लिश हो जाए और बिजनेस में ग्रोथ देखने को मिले। तो ईज ऑफ बिजनेसेस के लिए ये चीज की जा रही है। और इसमें डीक्रिमिनलाइज किया जा रहा है काफी सारे उल्लंघनों को, ऑफेंसेस को, राइट। और इसमें परमिट किया जा रहा है एलएलपी को कि वो नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स इशू कर सके, राइट। जैसे शेयर्स और डिबेंचर्स कंपनी इशू करती है ना अपने फंड वगैरह को रेज करने के लिए, तो नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स ये एलएलपी इंट्रोड्यूस कर सके। तो ये चीज हम लोग को आने वाले समय में देखने को मिलेगी, राइट। Basic सी जिसके अभी फैसला लिया जा रहा है जिसके बारे में। बट एलएलपी है क्या? लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप। तो ये एक पार्टनरशिप है जिसमें कुछ या फिर सभी पार्टनर्स होते हैं उनके पास लिमिटेड लायबिलिटी होती है, राइट। तो इसमें जो होता है ये पार्टनरशिप वाला जो एलिमेंट जो होता है, कॉर्पोरेशन वाला जो एलिमेंट जो होता है, उससे अलग ये हम लोग को थोड़ा सा देखने को मिलता है। और एलएलपी में एक पार्टनर जो होता है वो दूसरे पार्टनर्स के एक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, राइट। यानी कि इक्वली सब लोग रिस्पॉन्सिबल। जैसे कि इन्होंने अब बैंक का अगेन फिर से एग्जांपल लेते हैं, इन्होंने बैंक से लोन लिया तो बैंक क्या बोलेगी, पूछ बता बोलेगी कि आप एग्रीमेंट में मेंशन करके बताओ किस पार्टनर की कितनी लायबिलिटी है, राइट। तभी हम जो है वो उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपको लोन देंगे, आपकी कंपनी को लोन देंगे। तो फिर मतलब कि अगर एक व्यक्ति डिफॉल्टर होता है तो बैंक एक पर्टिकुलर व्यक्ति के अगेंस्ट जो है वो कार्रवाई करेगी और बाकी सबसे पैसा वसूल लेगी और बाकी सबके खिलाफ जो है वो कार्रवाई नहीं होगी, एक के अगेंस्ट जो है वो कार्रवाई होगी। तो ये चीज होती है इसमें लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप में। क्लियर हो गई यहां तक पूरी बात है, क्रिस्टल क्लियर। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलता है। और सेलिएंट फीचर एलएलपी के हम लोग को क्या देखने को मिलते हैं, तो ये एक बॉडी कॉर्पोरेट या फिर एक लीगल एंटिटी, एक कंपनी होती है जो कि पार्टनर्स से सेपरेट हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। यानी कि इनका सेपरेट हम लोग को देखने को मिलता है। इनके जो कानून वगैरह जो होते हैं वो भी सेपरेट होते हैं। इनका जो कानून है वो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत नहीं होता है, एलएलपी एक्ट 2008 के तहत जो है वो लागू होता है, ठीक है, इस इसमें।
मतलब कोई भी प्रोविजन पार्टनरशिप एक्ट का इसमें शामिल नहीं होता, राइट। और इसमें जो पूरी चीज हम लोग को देखने को मिलती है, ये जो एग्रीमेंट्स और जो वो रहता है ना कि कॉन्ट्रैक्ट पेपर्स वगैरह जो होते हैं, एग्रीमेंट्स वगैरह होते हैं, तो ये होते हैं पार्टनर्स के साथ, पार्टनर साथ में मिलकर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट्स जो है वो साइन करते हैं और उसी के तहत जो है वो पूरा कानून चलता है। ये कंपनी एक्ट जो होता है ना, उसमें थोड़े से चेंजेस इसमें हम लोग को नजर आते हैं। इसमें जो पार्टनर्स होते हैं इनकी इंडिविजुअल लायबिलिटी होती है, इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, राइट। और हर एक लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप जो होती है वो अपने नाम के पीछे, अपने कंपनी के नाम के पीछे एलएलपी लगाती है, राइट। जैसे कि प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हम लोग को देखने को मिलती है ना, वैसे एलएलपी भी इनको लिखना रहता है अपने नाम के पीछे, जिससे कि क्लियरली पता लग जाए कि ये लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप वाली कंपनी है, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है इसमें। आगे की बात करें तो इसमें किस प्रकार के पार्टनर्स हम लोग को नजर आते हैं, तो इसमें एटलीस्ट कम से कम दो तो ऐसे पार्टनर्स होंगे जिनके पास लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप होगी, और बाकी जो उनके पार्टनर्स होते हैं वो पार्टनर्स की तरह नहीं, वो चाहें तो एजेंट्स की तरह भी काम कर सकते हैं। कॉन्ट्रैक्ट तो साइन करना होता है, कॉन्ट्रैक्टर की तरह काम करेंगे वो, और उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो भी अलग अलग हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये चीज हम लोग को यहाँ पर बताया जा रहा है। और एलएलपी का फॉर्मेट जो होता है वो ऑल्टरनेट कॉर्पोरेट बिजनेस के तौर पर हमें देखने को मिलता है, जो कि बेनिफिट प्रोवाइड कराता है लिमिटेड लायबिलिटी का कंपनी को, और अलाउ करता है उनके मेंबर्स को कि फ्लेक्सिबल तरीके से वो इंटरनल मैनेजमेंट को ऑर्गेनाइज कर सके। यानी कि हर, जैसे मैंने आपको क्या बताया कि हर एक की अलग अलग रिस्पॉन्सिबिलिटी रोल्स होते हैं, लिमिटेड लायबिलिटीज होती है, राइट। तो एक क्षेत्र जो है वो उस कंपनी के एक पर्टिकुलर किसी आ, मतलब कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग किसी पार्टनर को दे दिया, राइट, दूसरा जो है वो किसी और दूसरे पार्टनर को दे दिया। तो अलग अलग क्षेत्र और उनका जो पूरा कंट्रोल होता है वो अपने एरियाज पर, अपने क्षेत्र पर होता है, और उस क्षेत्र से रिलेटेड, उस एरिया से रिलेटेड जो अगर लॉस हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है तो उनकी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इस प्रकार से एक कंपनी के अंदर ऑपरेशन होता है इंटरनल मैनेजमेंट का। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और म्यूचुअली अराइव्ड एग्रीमेंट के थ्रू होता है, जैसे कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह में जो चीज मेंशन रहती है तो उसके अकॉर्डिंग ये करते हैं साथ में मिलकर बैठ के, राइट। तो ये चीज हम लोग को नजर आती है। तो ये फॉर्मेट जो होता है वो ज्यादातर स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए काफी यूजफुल होता है। जो छोटी कंपनीज वगैरह होती हैं और इवन बड़ी कंपनीज में भी कई बार हमें देखने को मिलता है कि जिनको थोड़ा सा डर रहता है कि लॉस वगैरह होने का, कि रिस्क ना हो उनके ऊपर, तो वो इस प्रकार की एलएलपी जो है वो कर लेते हैं, साइन कर लेते हैं, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और इंटरनेशनली एलएलपी जो है ये सर्विस इंडस्ट्री के द्वारा ज्यादा उपयोग में ली जाती है, जो सर्विस सेक्टर वगैरह होता है ना, कि सर्विस सेक्टर की बात करें या प्रोफेशनल्स की बात करें, राइट। जैसे कि एक कंपनी है, उस कंपनी के अंदर जैसे पांच वेबसाइट डेवलपर्स ने मिलकर उस कंपनी को स्टैब्लिश किया। अब देखो क्या होगा कि हर एक वेबसाइट डेवलपर जो होगा वो उस कंपनी को साथ में मिलकर तो उन्होंने स्टैब्लिश कर लिया, बट वो बोलेंगे कि हम एलएलपी करना चाहते हैं, एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूं, एलएलपी करना चाहते हैं, जिससे कि हर एक सर्विस प्रोवाइडर वो जितना भी बिजनेस लेकर आ रहा है उस कंपनी के अंदर, कंपनी के नाम से ही पूरा बिजनेस चल रहा है क्योंकि ब्रांड नेम उन्होंने बना दिया है, बट वो जितना भी पर्सनली बिजनेस लेकर आ रहा है उसका पूरा प्रॉफिट वो पर्सनली रखेंगे। अगर ऐसा वो कॉन्ट्रैक्ट कर लें, एग्रीमेंट कर लें, तो क्या होगा, पर्सनली उनका काम चल ही रहा है, इंडिविजुअली उनका काम चल रहा है, बट एक बड़े ब्रांड नेम के तहत चल रहा है, राइट। उन्होंने ब्रांड नेम बना दिया बड़ा, एक ऑफिस ऑफिस बना लिया जिससे कि लोग अट्रैक्ट हो, राइट, ब्रांड नाम नेम के नाम से जो है वो आ जाए कंपनी के अंदर, कंपनी को बिजनेस मिले, बट अल्टीमेटली उसका जो प्रॉफिट हो रहा है वो इंडिविजुअली जा रहा है, तो ऐसी चीज भी वो कर सकते हैं और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इंडिविजुअली है कि अगर आपने आपके जो कस्टमर्स हैं उनके साथ अगर कोई डिफॉल्ट होता है तो आप इंडिविजुअली जो है वो लायबल हो उस डिफॉल्ट के लिए। समझ में आ रही बात को? तो ये चीज है, तो ऐसे कॉन्सेप्ट जो है वो आपको समझना जरूरी है। क्लियर है यहां तक बातें? आगे की बात करते हैं। पहला नेशनल कॉन्फ्रेंस हम लोग को लॉजिस्टिक सेक्टर में राज्यों का देखने को मिला है, लॉजिस्टिक सेक्टर के लिए। और लॉजिस्टिक सेक्टर का मतलब क्या होता है, कई बार मैंने आपको बताया, लॉजिस्टिक सेक्टर का मतलब सिंपल था ट्रांसपोर्टेशन, कि एक प्रोडक्ट जो है वो अगर किसी जगह से आ रहा है तो वो पहले तो किस किस जगह से आता है, जैसे कि इंपोर्ट कराना है एक प्रोडक्ट को, तो शिप में आकर पोर्ट तक आया, अब पोर्ट से ट्रक पे, पे प्रोडक्ट जो है वो लोड होता है, ट्रक पे प्रोडक्ट लोड होकर जो सिटी के नियरेस्ट सिटी के, यानी कि ट्रक तो हाईवे में चलते हैं, नियरेस्ट सिटी के सेंटर पे चले जाता है, सेंटर से फिर लोकल तक जो है वो पहुंचता है, यानी कि लोकलाइट्स जो होते हैं ना, यानी कि जो जैसे आपने आपने देखा होगा, आप अमेज़न वगैरह से प्रोडक्ट मंगवाते हो तो आपका प्रोडक्ट जो है वो पहले ट्रेन के थ्रू या फिर एयरवेज के थ्रू जो है वो नियरेस्ट आपके एयरपोर्ट तक या स्टेशन तक पहुंचता है, फिर वहां से आपकी जो कंपनी होती है उस तक जाता है। आपने देखा होगा ना, रिकॉर्ड्स वगैरह चेक किए होंगे तो उसमें लिखा रहता है ना कि कहां कहां पर आपका प्रोडक्ट जा रहा है, आप उसको ट्रैक करते हो ना, तो वो प्रोडक्ट जो है फिर आपका नियरेस्ट हब में चला जाता है, उनके जो भी सेंटर वगैरह होता है, फिर उससे जो डिलीवरी गाय जो होता है वो आपके घर तक लेकर आते हैं, है कि नहीं? तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। इस प्रकार से लॉजिस्टिक सेक्टर काम करता है। तो पहला नेशनल कॉन्फ्रेंस हम लोग को लॉजिस्टिक्स का देखने को मिला है, राइट। तो इसमें मेनली फोकस किसके ऊपर किया जा रहा है, इसमें फोकस किया जा रहा है फाइव आर के ऊपर। तो ये थोड़ा सा मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी फाइव आर आपको रखना है याद, ठीक है। फाइव आर के ऊपर किया जा रहा है। फाइव आर के अंदर राइट प्रोडक्ट की सही प्रोडक्ट होना चाहिए फर्स्ट पॉइंट। जैसे कि कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी कस्टमर अगर किसी प्रोडक्ट को मंगवा रहा है तो वो प्रोडक्ट सही होना चाहिए। दूसरा, जब वो आ रहा है उसका ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है तो सही कंडीशन में वो आना चाहिए, सही जगह तक पहुंचना चाहिए, सही समय तक पहुंच, समय पर पहुंचना चाहिए और सही कस्टमर्स तक पहुंचना चाहिए। तो स्मूथ हम लोग लॉजिस्टिक सेक्टर को अपने कर रहे हैं, तो इसको लेकर ये हम लोगों ने कॉन्फ्रेंस जो है वो रखा है लॉजिस्टिक्स के ऊपर। तो पहला कॉन्फ्रेंस है ये national conference, union minister of commerce and industry के द्वारा रिसेंटली एड्रेस किया गया है। और नेशनल लॉजिस्टिक पॉलिसी जो है उसके बारे में भी चर्चाएं हुई, बातचीत हुई, राइट। नेशनल लॉजिस्टिक्स काउंसिल और स्टेट लॉजिस्टिक कोऑर्डिनेशन कमेटी भी इसमें हम लोग को देखने को मिली, जो कि काम कर रही है कि बेटर तरीके से लॉजिस्टिक सेक्टर की हम लोग ग्रोथ करेंगे कि फाइव आर को जो अचीव कर सकें, राइट, इस फाइव आर को, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और इंडिया के अंदर 200 बिलियन यूएस डॉलर का लॉजिस्टिक इकोसिस्टम है, जिसको इंडियन रेलवेज के द्वारा सपोर्ट किया जाता है, क्योंकि बहुत सारा माल जो होता है, सामान जो होता है, हमारी इंडियन रेलवेज ही कैरी करती है, राइट। और अबाउट 13 से 14% जो कॉस्ट होती है एक प्रोडक्ट की वो लॉजिस्टिक की होती है। इसको कम करके हमें 8% पे लेकर आना है। Very important point for mains, ये याद रखना, राइट, कि एक कोई प्रोडक्ट, जो भी प्रोडक्ट्स अपन परचेज करते हैं ना, उसमें शिपिंग कॉस्ट जो होती है वो उस प्रोडक्ट की वैल्यू की 13 से 14% होती है। और ये अगर कम हो जाएगी शिपिंग कॉस्ट, यानी कि हम हमारे घर तक पहुंचने तक जो ये पूरी कॉस्ट लगती है ना ट्रांसपोर्टेशन की, ये अगर कम हो जाएगी तो क्या होगा, अल्टीमेटली प्रोडक्ट सस्ता हो जाएगा। और प्रोडक्ट सस्ता होगा तो कंज्यूमर को मजा आएगा, कंज्यूमर ज्यादा परचेज करेंगे प्रोडक्ट्स को, राइट। अरे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताऊं, आपने सुना होगा कि आईफोन जो है यूएसए में सस्ते मिलते हैं, हमारे यहाँ महंगे मिलते हैं। क्यों? क्योंकि वहां से यहाँ तक आने में उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है, और उसके अलावा टैक्सेस वगैरह भी तो होते ही हैं। वो एक अलग बात है, अगर टैक्सेस को ना भी देखें तो भी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट तो लगती है ना। यही चीज, इसी तरीके से चीज को समझो आप कि वही चीज हमारी कंट्री के अंदर हमें करनी है। एक प्रोडक्ट के ऊपर जनरली 13 से 14% उसके ट्रांसपोर्ट के कारण उसकी कॉस्ट बढ़ती है, उस कॉस्ट को हमें कम करके 8% तक लेकर आना है, तो अल्टीमेटली प्रोडक्ट सस्ता हो जाएगा। क्लियर है यहां तक बात है? तो ये बस आपको Basic जानकारी होनी चाहिए। अब इस news की बात करें गाइस, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 600 मिलियन यूएस डॉलर का एक रेगुलेशन एस बॉन्ड जो है वो जारी किया है। तो इस पर अपन बात करेंगे बॉन्ड्स क्या होते हैं, इसके बारे में मैं कई बार आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूं। एक कंपनी जो है वो मार्केट से जब पैसा उठाती है तो वो या तो बैंक के पास जा सकती है, या फिर शेयर और डिबेंचर को इशू कर सकती है, या फिर वो बॉन्ड्स को जारी कर सकती है। बॉन्ड्स बेसिकली एक डेट इंस्ट्रूमेंट होता है, एक लोन टाइप का होता है, ठीक है। एक कंपनी को अगर पैसा मार्केट से रेज करना होता है तो फिर वो इस बॉन्ड को जारी कर देती है, जिस बॉन्ड को लोग परचेज करते हैं, और लोग परचेज करने के बाद पैसा जो होता है, अमाउंट जो होता है, वो कंपनी को दे देते हैं। फिर इस बॉन्ड के ऊपर एक फे, फेस वैल्यू और फेस यानी कि मैच्योरिटी डेट लिखी होती है, जैसे कि ये बॉन्ड आज की रेट में परचेज किया, आज की रेट से 2 सालों के बाद ये बॉन्ड जो है मैच्योर हो रहा होगा, तो 2 सालों के बाद जो भी इंसान इस पेपर को लेकर आएगा, इस कंपनी को देगा, तो वो कंपनी इंटरेस्ट के साथ जो है या फेस वैल्यू उसमें जो लिखी होगी उसके अकॉर्डिंग या परसेंटेज जितना लिखा होगा उसके अकॉर्डिंग सामने वाले व्यक्ति को रिटर्न देंगे, राइट, रिटर्न देगी ये कंपनी। तो अल्टीमेटली लोगों का इसमें फायदा होता है, बेनिफिट होता है लोगों का, राइट, क्योंकि लोग बाग जो है, क्योंकि उनका पैसा सेविंग अकाउंट में पड़े पड़े जितनी, जैसे कि सेविंग अकाउंट में 3-4% जो है उनको रिटर्न मिलता है, ठीक है, एनुअल रिटर्न 3-4% के आसपास मिलता है, मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर। बट बॉन्ड अगर उनको दिखाई दे रहा है कि यार ये बॉन्ड जो है वो 5% का है, इसमें रिटर्न 5% का मिलेगा, तो लोग बाग क्या करते हैं, तुरंत जो है वो बॉन्ड परचेज कर लेते हैं। सोचते हैं कि हम हमारे सेविंग अकाउंट में पैसा पार्क करने की जगह ये बॉन्ड ले लेते हैं, इसमें अल्टीमेटली सेविंग अकाउंट से तो ज्यादा ही पैसा मिलेगा, राइट। तो ये हम लोग को बॉन्ड्स इस प्रकार के देखने को मिलते हैं, डेट इंस्ट्रूमेंट होते हैं। अब आप बोलोगे कि सर कंपनी जो है वो डायरेक्टली बैंक से क्यों नहीं लेती, इस प्रकार के बॉन्ड क्यों जारी करती है? बैंक के इंटरेस्ट ज्यादा होते हैं ना। अगर जैसे मान के चलो कि एक कंपनी को 12% जो है वो इंटरेस्ट पर लोन मिल रहा है, बट वहीं एक कंपनी 5% पर बॉन्ड जारी कर देती है उतने ही पैसे के लिए, तो किसमें कंपनी को फायदा है, यहां पर 12% देने में फायदा है या यहां पर 5% देने में फायदा है? तो आप बोलोगे हाँ सर यहां पर 5% देने में फायदा है। तो ये चीज होती है इस बॉन्ड के अंदर। तो 600 मिलियन यूएस डॉलर का रेगुलेशन एस बॉन्ड जो है वो एसबीआई के द्वारा जारी किया गया। याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि रेगुलेशन एस बॉन्ड जो है वो एसबीआई ने किस पर्टिकुलर बैंक ने जारी किया है, तो एसबीआई आपको ध्यान में रखना है, आरबीआई नहीं है एसबीआई है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, यहीं पर कंफ्यूजन होती है। एक और चीज ध्यान में रखना, ये इंडिया में जारी नहीं हुआ, ये लंदन में जारी हुआ है, ठीक है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए, एसबीआई की लंदन ब्रांच में इसको जारी किया गया है। इसमें जो कूपन रेट है वो 1.8% के हिसाब से देखने को मिल रहा है। बॉन्ड का जो प्राइस है वो पांच सालों का जो यूएस ट्रेजरी रेट जो होगा उसके 140 बेसिस के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है, यानी कि फाइव इयर्स के बाद, बाद जो इसकी मैच्योरिटी जो होगी, मैच्योर जो होगा, पांच सालों का बॉन्ड है, पांच सालों के बाद ये मैच्योर होगा, तो जो भी इस बॉन्ड को आज खरीदेगा पांच सालों के बाद उसको रिटर्न मिलेगा। तो यूएस ट्रेजरी रेट जितना चल रहा है उसके 140 बेसिस पॉइंट्स के अकॉर्डिंग जो है ये रिटर्न प्रोवाइड कराने की बात की गई। और कूपन रेट जो है वो 1.8% का, मतलब कि हर साल जो है वो कूपन रेट के हिसाब से, यानी कि जो भी लोग जितना पैसा अपना लगाएंगे तो उनको ये कूपन रेट भी मिलेगा, यानी कि हर साल भी उनको कुछ रिटर्न मिलेगा। और फाइव इयर्स पर मैच्योरिटी पे तो अल्टीमेटली रिटर्न मिलना ही है। और इसको Singapore exchange security trading limited और इंडियन इंटरनेशनल एक्सचेंज लिमिटेड पर जो है वो इसको लिस्ट किया गया है, राइट, जारी किया गया है इस, इस पर्टिकुलर बॉन्ड को एसबीआई के। और एक्सपर्ट्स का इसमें कहना है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया काफी समय से गायब थी इंटरनेशनल मार्केट्स में, पब्लिक बॉन्ड मार्केट में, अब उसकी रिटर्न हम लोग को देखने को मिल रही है, वापसी देखने को मिल रही है। तो दो सालों के बाद वापस जो है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है वो इंटरनेशनल पब्लिक बॉन्ड मार्केट में आ गई है, राइट। तो ये इंटरनेशनल पब्लिक बॉन्ड है गाइस, रेगुलेशन एस बॉन्ड, ये भी ध्यान में रखना है, इंडिया के लिए जारी नहीं किया गया, लंदन के लिए, फॉरेनर्स के लिए जारी किया गया है। और क्योंकि रेगुलेशन एस ऑफरिंग्स जो होती है, यानी कि रेगुलेशन एस बॉन्ड्स वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, टिपिकली इसका मतलब ये होता है ऑफशोर ऑफरिंग, यानी कि कंट्री के बाहर फॉरेन में या किसी फॉरेन कंपनी के साथ जो है वो कर, कर लिया जाता है, यानी कि ऑफरिंग जो है वो फॉरेन कंपनी को दी जाती है, या फिर यूएसए की कंपनी जो है वो लेकर दूसरे कहीं किसी और दूसरी जगह पर जो है मतलब यूनाइटेड स्टेट्स के बाहर जो है वो ऑफर करती है। तो ये रेगुलेशन एस ऑफरिंग इसको हम लोग टिपिकली जनरली कहते हैं। और काफी सारी यूरोपियन ऑफरिंग्स भी इसमें हम लोग को देखने को मिलती हैं, राइट। यूरोप की बड़ी बड़ी फर्म्स वगैरह जो होती हैं उनको बॉन्ड्स वगैरह ये जारी कर दिया जाता है, दे दिया जाता है। तो ये चीज है, तो इसमें आपको डिटेल में इतना जाने की जरूरत नहीं, सिंपल सी बात ध्यान में रखना है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने रेगुलेशन एस बॉन्ड जारी किया है और रेगुलेशन एस बॉन्ड मतलब फॉरेन का हम लोग को देखने को मिलता है, फॉरेन में ये जारी किया जाता है फॉरेन सिटीजन्स के लिए, पब्लिक मार्केट ये हम लोग को देखने को मिलता है, बॉन्ड मार्केट, ठीक है, इंटरनेशनल पब्लिक बॉन्ड मार्केट। तो ये चीज है गाइस, तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। और ये था अपना आज का लास्ट टॉपिक गाइस, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हुए हैं तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर कीजिएगा गाइस लेक्चर को। और आज का जो आपका टॉपिक है गाइस वो ये है बैड बैंक की, बैड बैंक क्या होते हैं इसके बारे में आपको जो है वो पढ़ना है। 22 December 2020 के लेक्चर में ये टॉपिक मैंने कवर कराया हुआ है ऑलरेडी, राइट। और पीडीएफ पेड पैकेज को आपको ज्वाइन करना है तो ये पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी हुई है। इसकी फीस मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की है। ये जो पूरी चीजें हैं ये आपको इस पीडीएफ पेड पैकेज में मिलेगी। ऑफर भी अभी एक चल रहा है, इस ऑफर को भी आप जो है वो ले सकते हैं। और कैसे इस पेड पैकेज को ज्वाइन करना है पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर लिखी हुई है। और नीचे डिस्क्रिप्शन पर सैंपल भी दिया हुआ है पेड पैकेज का, उसको आप चेक कर सकते हैं। और पेमेंट के लिए इस क्यूआर कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर भी पेमेंट ऑप्शंस मौजूद हैं, ठीक है। यानी कि बैंक के थ्रू आपको पेमेंट करना है तो अकाउंट नंबर वगैरह मेंशन्ड है। और कोई भी समस्या आती है पेड पैकेज को ज्वाइन करने में या फिर आपको मुझसे कुछ पूछना है तो फेसबुक पर मैसेज करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। और Kamlaksh jha के नाम से आप मुझे फेसबुक पर सर्च कर लीजिएगा। और अगर आप फेसबुक पर नहीं है तो ये मेरा नंबर है, अपने फोन पे सेव कर लीजिए nine seven one three two eight two eight three eight. इस नंबर पर एसएमएस के थ्रू या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। तो चलिए अब अपन मिलेंगे कल के लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead.